नमस्कार दोस्तों स्वाइब थे आपका हमार एक नए वीडियो में आज की वीडियो में हम हिस्ट्री का तीसरा लेक्षा देखने जा रहा हैं और इसमें हम क्या जानेंगे हम देखेंगे प्लासिक यूद्ध और बक्सर के यूद्ध माना जाता है और यही दूनों तो दोस्तों इसको पढ़े होंगे लेकिन आप कन्फीज हो जाते होंगे कि हां इसमें अगरेज़दार नित्रिट करता कोंते हैं बक्सा के उद्ध में नित्रिट करता कोंता और किसी युद की कारण बिंटिश का प्रहुत शंपन भारत में इस्थापित हो गया तो चलिए द पो dużo जता है कि मदार केрах अना ओर ऑ Buddhist के आवा जाती है कि वह सब्सक्रादी के में तुन आता तो इसी कारण जो भी के अफर्यत थे उनका सर्मादिक नजर बंगाल पे था और बंगाल पे अकरोण हुआ लेकर में रिजिन तो यह नहीं था में रिजिन क्या था किसराजु दौला ने 20 जूल 1756 को 20 1756 को 143 अंग्रेजियों को 143 143 अंग्रेजियों को एक छोटे सी कमरे में बंद कर दिये सुबह जब दर्वाजा खुला गया तो मात्री 23 बचे थे ठेक है और एक घटना तो एक कहाने नहीं कार्पने नहीं जेड़ हालवेल नामक जो ब्रिटिस थे उन्होंने खुद इस घटना का जिक्र किया है अब आप पुछेंगे जेड़ हालवेल कम थे तो दोस्तों जेड़ से ऑज़िश इ से अंगरेजंवने अगरेजां को एक छोटी सीकंबर में बंद कर दिया और मात्री 20rd वाज ऑठ ऑल प्लें लिए तो दोस्तों completelyना कहीं इसका आपकना सबस्यान्त तो पहले कौन थे रावर्ट क्लाइब कैसे या करना है पहले कौन थे रावर्ट क्लाइब और किन से युद्ध हुआ अगरे दो लोग में तो युद्ध होगा अंगरे जो के तरस नेत्र तो करता थे रावर्ट कलाई और बंगल के नवाप स्रीराजु दौला इनके वीच भूगा प्लासिक आयुद्ध और प्रासिक आयुद्ध जो ब्रिटिस थे उनका संप्रभुत्व हो भारत में नीव था सम्राज हो गया वारत में कब ब्रिटिस अपना राज अस्थापित कर दिये वह था बखसर तो पहले जानलेजिए कि 377 तावर को प्लासिक आयुद्ध रावर्ट कलाईव और सिराजु दौला के बीच और फिर बात की जाए किसे तो सिराजु दौला को धोका किस ने दिया तो मेर जाफर ने किया जिस कारण से यह प्लासिक अधार को फैदा क्या हुआ तो मेर जाफर इस युद्ध के बंगा का कटपुदली नवाब बना दिया गया तो अपपट नवाब था कि अग्रेज उन अपने फैदे के लिए उसको नवाब बना दिया लेकिन बना दिये और यह पैसा पुस्चा रहा तो इसको खटाओ इसको फटा दिया मिर्जाफर को 707 के दौद मिल्कासिम को नवाब बना दिये और मिर्कासिम मुर्षिदाबाद से राधाने अपने लिखा प्रभार का है एक राज्य तो मुंगर में तो खोला और मुंगर में गोला बारो देतो खाना किसमें खोला था तो थे मिरकासिम इन्हों अपने राज़े से मुंगर लेकर चले गया थे और नहीं भी कहिए कि बात रहा था मिर्यत्याफवार के साथ गंडारी कर सकते हैं यह मुढ़िजाफ़ा कि इन्होंने अपने राजधाली किस ने किया तो मिर्कासिम और इसका क्या तो इसका कारण है था किने विले तहा तो प्लासिक के युदुखे से में मुदर बाद रखार आलंगे दोते हैं उमने देदुर्स तो यहां तर क्लियर हो गया और ब्रेटिश प्रभूत्र के नियुव यह तो पहले दता दिया गया कि नियुव पड़ा था प्लासिक युदुखे तो एवर और विजिन करते तेज और तीन साल तक के लिए उसे नवा बना दिया लेकिन सत्रहसों साथ में मिर जाफर को उटा करके उसके दमाद मीर कासिम पहले आएगा जाफर बाद में आएगा कासिम जाफर को नवा बना दिया गया और कासिम करा जो प्रमुक करैं ये समें मुष्डवा बाद से रृधा ली लेकर में और मेर में श्रीयाचन होल और में माधर कला वोगया शुको तो नीचोंट है कि में कहला अगले प्रमुक सम्भा के ते मैं वी ब operates के में कर दनें हैus भी कर देखा लेगा और बंगल के नाव रखास बढ़ा को इन नाव मागी तो तीनों लोग त्रीगूट से ना मिल करके अंग्रेजों से लड़ाय किया लेकिन क्या हुआ इसमें भी इनकी हार कैवरो. उसके बाद कॉश्चन आता है कि इसकी ज Pan Hahaha पूरे भारत में औम बात करेंगे इसे ब्रिटिस प्रभुत्यों कब पूरे भारत पर नहीं दिन आता है कि प्लासिक उदुकर करें आपको पता बकसर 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 के बाद उन्हों नहीं कहा है तुम बुरिया बिष्टर अपना बकसर में रखो यहां से कल्टी लो तो मतलब बकसर बदमादी नहीं लोगों का और अपना बक्सा लाके रज़ दिया भारत में तो इस तरीकत से आप याद कर सकते हैं कंफ्यूजन नहीं होगा तो प्लासी के युद्ध से ब्रिटिस प्रभुत्व का नियुक्त पड़ा और बक्सर के युद्ध से ब्रिटिस प्रभुत्व भारत में जारी हो गया और इस इस एक रासी के रूप में साह आलंद्यूति को अंग्रेज कुछ देंगे नजराने के रूप में और कौश्चन आता है कि भारत के प्रतम पेंसेनर कौन थे तो थे साह आलंद्यूति उम्मीद दोस्तों यहां तो क्लिया लोग आओगा ब्लेक होल गटना इसको आपको अंग्रेजों को एक छोटे से कमरे में बंद्ध कर दिया शुबह से कमरे का दर्वाजा खोला गया तो मातर तेस ब्यक्ति जिंदा बचे उन तेस में से जिद हालवे नावक ब्यक्ति जो थे उन्हों नहीं यह अपने यह बात पूरी बताई है कि ऐसे ऐसे कि अपना सिराज मुट्वें को याद करें से बंकर देना मुट्य में बंकर देना इसे मुट्वे बंद में देना तो अस्था पित कर दिया तो अब फ़ोड़ा गुट टिक लगा के याद कर सकते हैं लेकिन सिक्वेंस में याद करेंगे तो प्लासिक और बक्सार को इंपोर्टन टापिक था इतने जो लिखे गए यह कोश्चन आपके यूपी पूरिश कॉंस्टेबल यूपी यह साइट तक आ सकते हैं माले यूपी पीस या फिर उससे ओपर कही जान देंगे तब इसमें से और डिटेल में कोश्चन आपता है तो दोस्तों उम्मीदे वीडियो पसंद आओ वीडियो पसंद आया हो लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब करिए मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए जैन जै वारब